Friends, welcome back to my channel earthmom dehradun. जो चैनल में न्यू है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लास्ट में लाइक बटन जरूर हिट करना और नोटिफिकेशन बटन ऑन करना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आप सबको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ शुरू करते हैं आज का एक रिएक्शन वीडियो। तो जो लोग चैनल में न्यू जुड़े हैं उन्हें मैं बता दूं कि मैं हर रात 10 बजे मैडम एंड फैमिली के ऊपर एक बढ़िया सा रिएक्शन वीडियो लेके आती हूँ। तो इसी के साथ चलिए शुरू करते हैं आज का एक मजेदार video. So finally finally finally, वैसे तो ये फाइनली डायलॉग मैडम पे ज्यादा सूट करता है, पर क्या करें मैडम पे रिएक्शन देते देते और मैडम के व्लॉग देखते देखते मैडम का फाइनली वर्ड ना हमारे अंदर भी घुस चुका है और हमारा भी बिना फाइनली बोले हुए व्लॉग की या वीडियो की शुरुआत ही नहीं होती। तो फाइनली हमें नजर आए हैं डब्बा एंड फनी सेट पे जनाब के। जी हाँ, जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था, जिसके लिए सब आए दिन यही पूछते हुए नजर आ रहे थे कि शायद शो कभी भी एंड हो सकता है। शो तो थोड़ा लेट ही एंड होगा, बट हो सकता है कि कौन से वीक में कब जनाब की जर्नी का एंड हो जाए। तो उसके हिसाब से फनी अभी तक क्यों जनाब की परफॉर्मेंस देखने के लिए पहुंचे नहीं है। यहाँ पे घर के छोटे से लेकर बड़े लोग, दोस्त से लेकर अड्डे वाले यार दोस्त, सब लोग पहुंच चुके हैं। वहां पे घर के जमाई को अभी तक नसीब क्यों नहीं हुआ जनाब की परफॉर्मेंस देखना। तो सबका इंतजार खत्म हो चुका है। फाइनली फनी स्पॉट हुए हैं पैप्स के कैमरे के अंदर और इस तरीके से स्टाइल मार रहे थे फनी, जैसे उनसे बड़ा सेलिब्रिटी यहाँ पे कोई भी नहीं है। लेकिन उतनी ही शिकायत है डब्बा से कि डब्बा का जो हुलिया है हूबहू धीरे धीरे अपनी भाभी की तरह होते जा रहा है, क्योंकि शादी से पहले फिर भी डब्बा अपना थोड़ा बहुत ध्यान रखती थी, लेकिन शादी के बाद वो बिल्कुल भाभी 2.0 बनती जा रही है। क्योंकि रितु कुमार की ड्रेस को भी इन्होंने इस तरीके से जस्टिफाई किया है ना कि रितु कुमार भी बोल रही हूँ क्योंकि आगे से मेरी बनी हुई ड्रेसेस तो बिल्कुल मत पहनना, क्योंकि किस तरीके से एक अच्छे खासे ब्रांड की, एक अच्छे खासे लेबल की ड्रेस का कबाड़ा करना है ना, कोई इस फैमिली से सीख ले। जहां पे बात करें प्रमोशन की, वहां पे डब्बा प्रमोशन करने के लिए अच्छा सा कैरी करती है सूट, अच्छे से बांधती है सर पे हिजाब और इतनी अच्छी लगती है। वहीं पे जब डब्बा को पब्लिक फेस करनी होती है, यहाँ ऐसी जगह जा रही होती है जहां पे वो कैमरे में भी कैप्चर होने वाली है और हो सकता है कि पेपर में, न्यूज़पेपर में भी उसकी फोटो छपे, वहां पे अपने आप को ग्रूम करना ये पूरा परिवार जो है ना वो भूल जाता है। अगर इसी रितु कुमार की ड्रेस के साथ वो एक अच्छा सा हिजाब कैरी कर लेती, अच्छे से उसको टाई सर पे कर लेती, तो एक अलग ही ग्रेस आता और भीड़ में एक अलग ही तरीके से चमकती, क्योंकि अपने आप में यूनिक ड्रेस होती है और उसके पास इतनी वैरायटी ऑफ हिजाब है, इतने मैचिंग उसके पास है, लेकिन उसके बाद भी उसने आम औरतों की तरह ही वहां पे पहुंच। शूट से आई हैं उन पूरी वीडियो में डब्बा सिर्फ अपना दुपट्टा ही संभालती हुई नजर आ रही है, क्योंकि हवा वहां पे चल रही है, कभी यहां से उड़ रहा है, कभी वहां से उड़ रहा है। ऊपर से फिटिंग की बात करें तो जीरो फिटिंग, मतलब जमाल भैया इन्होंने ना ले रखे हैं, लेकिन उनसे ढंग का काम करवाना इन्हें आता नहीं है। जब ये इतने महंगे महंगे सूट, इतने लेबल के सूट, ब्रांड के सूट पहन सकते हैं, तो उनकी प्रॉपर फिटिंग कराने के लिए ये लोग देते क्यों नहीं है? क्यों उन सूट का भी बेचारों का नाश मार देते हैं? और उस हिसाब से इन्होंने आज परफॉर्मेंस देख ली। तो वहीं पे बात करें अब जनाब की, तो जनाब की क्वालिफिकेशन आज जब मैंने गूगल में सर्च किया, क्योंकि ये पोस्ट मैंने पढ़ा था रेडिट में, जहां पे कोई जनाब की क्वालिफिकेशन का एक उन्होंने गूगल का एक क्लिप, वो फोटो डाली हुई थी, तो मैंने सोचा मैं भी अपने एंड पे जरा देखूं कि वाकई में क्या है ये फोटो के अंदर। तो जब मैंने वाकई में जनाब की क्वालिफिकेशन सर्च करने की कोशिश करी गूगल में, तो जनाब की क्वालिफिकेशन वही आई जो वहां पे शेयर की गई थी, यानी कि उन्हें यह दिखाया गया कि वो कंप्यूटर से क्वालिफाइड हैं। आप जानते ही हैं कि कई बार जनाब खुद भी अपने मुंह से ये बता चुके हैं और सबको पता ही है कि जनाब ग्रेजुएट नहीं है, जनाब ड्रॉप आउट हैं। बीटेक कर रहे थे और बीटेक के फाइनल ईयर में जनाब ड्रॉप आउट हुए। अब क्यों हुए, क्या हुए, इसके ऊपर जितने मुंह उतनी बातें होती हैं, लेकिन सच क्या है वो ये जनाब और मैडम बखूबी जानते होंगे। बट जनाब ग्रेजुएट नहीं है, लेकिन गूगल पे उनकी इंफॉर्मेशन, उनकी विकिपीडिया, उनकी बायोग्राफी में यही लिखा गया है कि वो ग्रेजुएट हैं और वो भी बीटेक। वाओ, ऐसे तो देखा जाए तो बहुत कुछ इन दोनों की बायोग्राफी में इतना झूठ लिखा हुआ है। खैर उस पर अगर बात करने लगे तो बहुत ही ज्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। तो आप सबकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि गूगल की इस वाली इन्फॉर्मेशन पे बिलीव मत करिएगा, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन ये खुद ही बता चुके हैं कि ये कॉलेज ड्रॉप आउट है, इन्होंने कोई बीटेक की डिग्री जो है कंप्लीट नहीं करी है। उसके बाद बात करते हैं, मैंने कुछ कमेंट्स ऐसे भी पढ़े जिसमें ये बोला जा रहा था कि जो माजा खाला इनके घर आती हैं, उन माजा खाला के ऊपर इतना खर्चा करना पड़ता है, माजा खाला अपने ऊपर खर्चा इतना करवाती हैं, यहाँ से लूट के जाती हैं, सामान इकट्ठा करके जाती हैं। मुझे भी कहीं ना कहीं यही लगा था और कुछ पॉइंट्स में है, क्योंकि वो पहले जब आई हैं तो अच्छा खासा लूट के गई हैं, लेकिन इस बार मुझे लगता है कि वो घाटे के सौदे में रही। इस बार की उनकी जो विजिट है, मुंबई विजिट, वो घाटे की रही। पूछो क्यों? क्योंकि पहले तो आते ही उन्होंने I think चार पांच हजार का खर्चा किया होगा रू बेबी को देने में। उन्होंने उसके हर हिस्से के पैसे निकाल के दिए, ये तुम्हारे इस दिन के हैं, ये तुम्हारे इस दिन के हैं, ये तुम्हारे इस दिन के हैं, तो ऑलमोस्ट चार से पांच हजार रुपए तो उनके उसी समय वहां पे लग गए। उसके बाद उन्होंने जाते समय भी सबको पांच पांच सौ की पत्ती पकड़ाई, ठीक है। उसके बाद उन्होंने छोटे मोटे छोटे मोटी चीजों में खर्च देखो किया होगा, ऐसा तो होगा नहीं कि बिल्कुल जेब बांध करके बैठी होंगी। तो अगर देखा जाए तो उन्होंने इस बार कम से कम सात आठ हजार का खर्चा करा है मुंबई आके, जो कि वाकई में उनके लिए एक बड़ी रकम है, क्योंकि उनके सात आठ, आठ हजार रुपए खर्चा कराने के बाद सोचो डब्बा ने उन्हीं का कंटेंट यूज करके, जनाब ने उन्हीं का कंटेंट यूज करके, मैडम ने उन्हीं का कंटेंट यूज करके कम से कम सात से आठ लाख रुपए, कम से कम बोल रही हूं, कमा लिए होंगे।
और उस पर से इस बार घाटे का सौदा इसीलिए रहा क्योंकि इस बार उनकी बेटी का बर्थडे तो मना, लेकिन बर्थडे पे कुछ खास नहीं मिला। शायद वो इसी एक्सपेक्टेशन से आई कि टीजा और टिजान को दुबई ट्रिप का पास मिला है, दुबई ट्रिप के टिकट्स मिले हैं, तो हो सकता है कि डब्बा जो है वो टारा को भी दुबई टिकट के स्पॉन्सर कर दे। लेकिन दुबई टिकट का जिक्र भी नहीं किया डब्बा ने, यहाँ पे नाम भी नहीं लिया डब्बा ने यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं लगता है कि वो थोड़ी सी डिसअपॉइंट हुई, उन्हें लगा होगा कि चलो पता नहीं हम ले जा पाएंगे नहीं ले जा पाएंगे अपनी बेटी को कभी दुबई, लेकिन डब्बा जरूर ले जाएगी जहां पे घर के दो बच्चों को लेके जा ही रही है। फिर उनकी एक्सपेक्टेशन ये भी होगी कि मैडम और जनाब कुछ बढ़िया सा गिफ्ट देंगे, लेकिन मैडम और जनाब ने भी लगता है हाथ झाड़ दिए, कुछ दिया नहीं। तो इस बार उनका आना घाटे का सौदा जरूर रहा। हाँ, डब्बा ने उनको बर्तन जरूर खरीद के दिए होंगे, लेकिन अगर वो बर्तन भी आप देखो तो वो बर्तन भी कुछ ज्यादा महंगे नहीं होंगे, उससे ज्यादा इस बार माजा खाला ने खर्चा किया है अगर हम कैलकुलेशन लेके बैठे, और उससे कई ज्यादा इन पूरी फैमिली ने उन्हें दिखा के कमा लिया है। तो अगर हम एक तरफ गौर करें, लोगों का ये कहना है कि वो शायद लालच में यहाँ पे आती हैं, लेकिन अगर दूसरी तरफ बात करें तो उनका तो कम लालच होता है, उससे कई ज्यादा लालच इन लोगों का होता है, क्योंकि इन लोगों को कंटेंट में दिखाने के लिए वो लोग मिल जाते हैं और जहां पे इनको बहुत बढ़िया व्यूज भी आते हैं और एक ओकेजन होता है जैसे बर्थडे हो गया, सेलिब्रेशन हो गया, तो उसमें दिखाते हैं, प्लस इनके घर के काम भी हो जाते हैं। अब सोचो वो इनके घर में रह के गई, इन्हें पैसे भी दे के गई, इनके लिए खाना बना के भी गई, ऊपर से इनके आगे के लिए भी स्टोर भी करवा के गई चीजें, यानी कि बना के गई। और जब आती हैं तो वहां से अपने हिसाब से जो वहां पे मिलता है वो सब भी इन लोगों के लिए बटोर के लेके आती हैं। तो इस बार जो सौदा रहा माजा खाला का, वो थोड़ा घाटे का सौदा रहा। लगता है अगली बार प्लानिंग के साथ आएंगी, क्योंकि रू बेबी को उन्होंने पैसे तो दिए, लेकिन उसके बाद जब भी वहां से कोई आता था, जैसे डब्बा आती थी तो डब्बा के हाथों में उन्होंने उसके लिए कपड़े भी भिजवाए हैं, काफी सारी चीजें भी भिजवाई हैं। लेकिन वहीं पे अगर बात करें मैडम और जनाब, तो आप खुद बताइए कि मैडम और जनाब की जिंदगी में इतनी बड़ी खुशियां आई हैं, अपनी तरफ से परिवार के उन सब सदस्यों को तो इनका देना बनता था जिनको ये रोज कंटेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं। बेटे की खुशी में इनको एक सेपरेट, एक अलग से गिफ्ट उन सब लोगों को देना चाहिए था जिन जिनको ये अपने व्लॉग में यूज करते हैं। ये खुशी में दिया जाता है, एक आम इंसान भी देता है, तो ये तो फिर भी अपने आप को सेलिब्रिटी समझते हैं, इन्हें तो सबको स्पेशली कुछ ना कुछ गिफ्ट देने चाहिए थे उनको स्पेशल फील कराने के लिए, सिर्फ ये बोल के कि हमारे बेटे होने की, हमारे बच्चे होने की खुशी में है। बाकी पता नहीं कंजूसी का जहान तो इन सब का है, एक बार अगर दे देते हैं तो साल भर के लिए छुट्टी कर लेते हैं, पता नहीं देते भी हैं या सिर्फ देने के बाद वापस ले लेते हैं कि भैया ये सिर्फ कंटेंट के लिए था, अब ये हमारे पास वापस हो गया है। क्योंकि आज की डेट में व्लॉगर्स की लाइफ पे ट्रस्ट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया है, अब यकीन नहीं होता। पहला एक टाइम था जब लोग डेली व्लॉगिंग के नाम पे सच में रियलिटी सेल करते थे, रियलिटी दिखाते थे, लेकिन अब सब कुछ स्क्रिप्टेड होता है डेली सोप्स की तरह, सब कुछ प्लान होता है, रोना हंसना लेना बर्थडे मनाना। ये सोचो बर्थडे चार दिन बाद होता है, लेकिन कंटेंट डालने के लिए बर्थडे को भी चार दिन पहले मना दिया जाता है। तो आजकल बिलीव करना, ट्रस्ट करना बहुत इंपॉसिबल है कि वाकई में ये लोग डेली व्लॉगिंग के नाम पे कुछ रियलिटी दिखा भी रहे हैं नहीं। और मैडम और जनाब की व्लॉगिंग वो तो खैर एक एक हफ्ते पुरानी होती, तो उनकी व्लॉगिंग से तो भूल ही जाओ कि वो लोग कुछ रियलिटी दिखा रहे हो, कि उनका सब कुछ जो है वो फुल एडिटिंग के बेस पे होता है। तो ये था मेरा आज का एक रिएक्शन। आई होप कहीं ना कहीं आप इस चीज से अग्री करते होंगे, करते होंगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और वीडियो को ढेर सारा प्यार देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Thanks for watching EarthMom dehradun.